ऋतिक रोशन की मूवी फाइटर जो कि सिनेमा हॉल में लग चुकी है। सिनेमा हॉल में लोगों ने खूब पसंद किया है। अभी तक जो भी रिव्यू आई है, उसमें फैंस ने कहा है कि फाइटर की केमिस्ट्री जो कि दीपिका के साथ बहुत ही शानदार जच रही है। यहाँ तक कि दीपिका की पठान से भी बहुत बहुत अच्छी है फाइटर फ़िल्म। फाइटर के लोगों ने ये भी कमेंट करके कहा कि किस तरीके से इंडियन एयरवेज को दिखाया गया है, इंडियन आर्मी को दिखाया गया है और यहाँ तक कि लोगों ने प्लेन उड़ते हुए साथ के साथ लास्ट की जो फाइटिंग सीन है उसकी खूब तारीफ़ की है। हर कोई दीवाना है ऋतिक की फाइटिंग सीन की और दीपिका के साथ दोनों की जोड़ी भी बहुत ही अच्छी लग रही है। दीपिका ने इस मूवी में काफ़ी मेहनत करते हुए दिखाई दे रही है। अभी तक की जितनी भी मूवी आई है दीपिका की, उनमें से सबसे ज़्यादा तारीफ़ फाइटर की हो रही है। फाइटर में जो कि मूवी प्रमोशन में सबा आज़ाद भी ऋतिक रोशन के साथ नज़र आई। दोनों के कपल गोल को भी खूब तारीफ़ की गई, कहा कि जोड़ी अब जाकर थोड़ी जच रही है। अब बात करते हैं अनिल कपूर की। ऋतिक रोशन ने प्रमोशन के दौरान अनिल कपूर की तारीफ़ करते हुए कहा कि अब तक की मेरी लाइफ में मैंने जितने भी सीनियरों के साथ काम किया है, उसमें सबसे ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस अनिल कपूर के साथ है। मुझे बहुत ही अच्छा लगा उनके साथ काम करते हुए। मुझे कभी ऐसा फील नहीं हुआ कि वो मेरे सीनियर है। मुझे पता है हमेशा ही सीनियरों के साथ काम करते हुए कुछ सीखने को मिलता है, पर अनिल कपूर ने मुझे कभी ऐसा एहसास नहीं दिलाया कि वो मेरे सीनियर है। हमेशा हेल्पफुल रहे और मुझे खूब हेल्प किया। फाइटर मूवी लोगों को ज़रूर पसंद आनी चाहिए, क्योंकि इस मूवी में मैंने काफ़ी मेहनत की है और सच बात है, ऋतिक रोशन की मेहनत की तारीफ़ ज़रूर हो रही है। उनके फैंस बहुत ही तारीफ़ कर रहे हैं, कोई भी अभी तक डिसअपॉइंट नहीं दिख रहा। आपको क्या लगता है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ।